किस काम को तू सोया चादर तान, सूरत संभल ए गाफिल, अपना आपा पहचान। तुमने जो काम शुरू किया था उसे तुमने रोक क्यों दिया, या फिर क्षणिक बार बार तुम आराम क्यों कर रहे हो? चद्दर हटाओ, बाहर निकलो, अपने आप को पहचानो और एक सत्कार्यों में जुट जाओ। ठीक है, ये मैं नहीं कह रही, मैं सोनल प्रधान नहीं कह रही आपकी ट्यूटर, ये कह रहे हैं संत कबीरदास। बिल्कुल वही कबीरदास जिनकी उद्भावना से, जिनके आने से एक हिंदी साहित्य की नई धारा को ही नहीं, समाज को भी एक नया मोड़ मिला। ये वही कबीर थे जो बेबाक रूप से चौदहवीं शताब्दी से कहने लगे थे कि कबीरा खड़ा बाजार में, लिए लकुटी हाथ, जो घर फूके आपने चले हमारे साथ। मतलब कबीरा बाजार में खड़ा है, हाथ में लाठी लिए है, जिसमें इतना दमखम है कि वो अपनी अपने घर को फूंक सकता है, त्याग सकता है समाज के हित के लिए, वो मेरे साथ चले। जैसे कि साहित्य का आपने अर्थ समझा होगा, साहित्य शब्द बना है सहित से, जिसमें सभी का हित निहित हो। तो डेमो क्लास की इस कड़ी में हम सहित के सबसे पहले नायक, महानायक, जो आज तक कालजयी हैं, कालजयी हैं, कबीर, उन पर बात करेंगे। शुक्रिया दोस्तों, नमस्कार सभी का, स्वागत है आपका ड्रीम यूनिवर्सिटी के इस चैनल में। C U E T M A P G Hindi की आपकी तैयारी को दुरुस्त बनाने के लिए आप भी काफ़ी मेहनत कर रहे होंगे, उस पर एक आखिरी हथौड़ा मारने के लिए मैं आपकी साथी सोनल प्रधान जुड़ चुकी हूँ। आज हम कबीर के बारे में जानेंगे, समझेंगे, तथ्यात्मक और वर्णनात्मक परिचय जानेंगे। ठीक है, क्योंकि कबीर एक ऐसा विषय है, लगभग पचहत्तर अंक के जो सवाल आते हैं उसमें बहुत ज़्यादा, मतलब दो तीन सवाल तो आप कबीर के मानकर चलिए। यदि एक सरल टॉपिक से आपका कुछ छूट जा रहा है प्रश्न, तो गंभीर बात है, दुख की बात है। इसलिए हम बात करेंगे कबीर पे। और इस वीडियो में हम बहुत सारी नई नई पंक्तियों को लेके आएंगे, कुछ पुरानी घिसी पिटी पंक्तियों को हम छोड़ेंगे जो आपने स्कूल में पढ़ रखा होगा, सुन रखा होगा। हम प्राथमिकता देंगे सरस्वती पांडे में जो पंक्तियां हैं और साथ ही आचार्य शुक्ल में, क्योंकि इन दो में जो पंक्तियां दी गई हैं उससे इतर, उससे बाहर आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। कुछ कथनों की बात करेंगे इस क्लास में, जो कथन शेष रह जाएंगे हम आगे की क्लासेस में चर्चा करेंगे। और जो एक दो अंक बच्चों के चूक से जाते हैं कथन या फिर छोटी मोटी पंक्ति के लिए, उसमें आपको मतलब असमंजस में रहने की आवश्यकता नहीं है। कबीर ने बिल्कुल साफ लहजे में कहा है, जैसे कि वही ध्वनि वही प्रतिध्वनि मिलती है बाद में निराला में, बाद में नागार्जुन में।
और इनसे पहले भी सरहपा, नाथों, सिद्धों सबसे ये एक विद्रोह की परंपरा शुरू हो जाती है। कबीर का एक छोटा सा परिचय देख लेते हैं। तेरह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी, ये एक इन, इनके जन्म पे काफ़ी विवाद था। इनके जन्म स्थान को भी लेके काफ़ी विवाद है। कुछ लोगों का मानना है काशी में है, कुछ का मानना है कि नहीं कहीं और की बात होगी। तुलसी और कबीर दोनों के लिए काफ़ी अफरा तफरी है रह, रही है, जो इनके जन्म को लेके, इनके जन्म स्थल को लेके। तो सर्वसम्मत रूप से फ़िलहाल तो इसे काशी माना जाता है। काशी में उन, उनका जन्म हुआ था और मगहर में उनकी मृत्यु हुई थी। और साथ ही कबीर को कबीर को इस संत साहित्य का जो एक प्रणेता मानते हैं, वो मानने वाले हैं आचार्य शुक्ल और आचार्य शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये उनके प्रस्तोता हैं। आचार्य शुक्ल की किताब में आप देखेंगे कि कबीर के बारे में कहा गया है कि संवत चौदह सौ छप्पन में इनका जन्म हुआ था और इसमें हम ईस्वी में बदलते हैं तो ये होता है तेरह सौ निन्यानवे, लेकिन याद रखिए तेरह सौ अंठानवे माना गया है, ठीक है। इनके गुरु थे रामानंद, जिनका नाम आपने सुना होगा और आगे के लेक्चर्स में आप काफ़ी बार सुनेंगे भक्ति काल की जब हम तैयारी करेंगे तो। रामानंद को माना जाता है कि वे उनके गुरु थे। उन्होंने राम नाम का राम नाम पाया था रामानंद गुरु से। इसकी छोटी सी कहानी सुना दूं ताकि आपको याद रहे कि गुरु कौन थे। रामानंद के शिष्य बनने की चेष्टा काफ़ी पहले से थी कबीर के मन में, किंतु यह मुमकिन, यह संभव हो नहीं पा रहा था। तो काशी के अस्सी घाट के पास कबीर जाके लेट जाते हैं बहुत सुबह, जब वो जानते हैं कि रामानंद अभी आएंगे अपने दैनिक दिनचर्या के लिए, नहाने के लिए, और वो आते हैं और उनका पैर रामा कबीर के ऊपर पड़ता है और कबीर अचानक से ऐसे उठते हैं और उनके मुंह से शब्द निकलता है राम राम, रामानंद जी के मुंह से। तो कबीर इसे अपने गुरु की गुरु के मंत्र के तौर पे इसको रखते हैं कि राम नाम दिया है इन्होंने, राम नाम दिया है अपनी भक्ति के लिए, एक साधना के लिए एक प्रेरणा दी है, तो वे इसे जारी रखते हैं, ठीक है। कबीर का जो राम है वो परंपरानुगत आ रहे राम से ज़रा सा अलग है। कबीर की कुछ पंक्तियाँ देखेंगे कि दशरथ पुत सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है जाना, ठीक है। तो कबीर के राम वो एक परमेश्वर की बात करते हैं, वो सिर्फ एक एक परमात्मा की बात करते हैं। कबीर का राम एक एक सत्ता वाला ईश्वर है, उसमें सभी सम्मिलित हैं, सभी प्रकार के ईश्वर, सभी प्रकार की शक्तियाँ। और आ, मुसलमानों में एक आम प्रचलन है, उनमें एक कथा चर्चित है कि कवि कबीरदास सूफी फ़कीर शेख तकी मीर के शिष्य थे, किंतु आप जब शुक्ल की किताब को पढ़ेंगे तो शुक्ल जी ने इसका खंडन किया हुआ है। उसमें बताया है कि कबीर ने खुद को अपनी अपनी रचनाओं में शेख तकी को वहाँ पर शामिल किया है अपने शिष्य के तौर पर, जिनको वो कुछ सुनाते हैं, ठीक है।
बीजक नाम का एक काव्य संग्रह है, यह कबीर के शिष्य धर्मदास ने इसे संच संकलन किया था कबीर की सभी वाणियों का, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। साथ ही रमैनी, सबद और साखी, ये तीन आपको देखने को मिलते हैं। इसमें जो रमैनी और सबद हैं ये गेय पद में लिखे गए हैं जिन्हें गाया जा सकता है, और जो साखी है वो दोहों में सांप्रदायिक शिक्षा अमूमन देने के लिए की गई है। ये दोहे तो आपने सुने ही होंगे। दोहों को देखकर जिनमें भी सांप्रदायिक शिक्षा आपने देखी होगी कि पाथर पूजे तो हरि पूजे, हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ठीक है, या फिर आ, उन्होंने मुस्लिमों के बारे में बात की है, तो ये सब आ जाता है। ये सब जितने दोहे हैं वो साखी के तौर पे आ जाते हैं। और जो कुछ भी जैसे कि माया महाठगनी जानी, आजकल भी ये गाने आपको कहीं मिल जाएंगे सुनने के लिए, तो ये सब आते हैं रमैनी और सबद, ठीक। आशा करती हूँ कि आप हितमित होकर सुन और समझ पा रहे हैं। हम बात करते हैं पंक्तियों की, तो कबीरदास की कुछ कबीरदास के बारे में कुछ कथन कहे गए हैं। तीन शब्द सबसे महत्वपूर्ण कथन लिए हैं मैंने आज के लिए, और इसके बाद हम पंक्तियों पर चर्चा करेंगे। और जो कुछ जटिल कथन हैं उन पंक्तियों के बाद एक समझ आपकी हमारी विकसित होगी, उनके बाद उन कथनों पर बात की जाएगी आगे के लेक्चर्स में। उनको अभी नहीं लिया है क्योंकि वो केवल रटने जैसी बात हो जाएगी, वो अभी समझ से थोड़ा सा परे होगा, ठीक है। रामस्वरूप चतुर्वेदी की कुछ पंक्तियाँ, मैनेजर पांडे की, नामवर सिंह की, और ख़ास कर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की तो एक पूरी किताब है कबीर नाम की, तो वो कथन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। आज पंक्तियों से शुरू कर रहे हैं क्योंकि जब तक आप एक कवि को नहीं समझेंगे तब तक उनके बारे में आलोचना भी समझने में एक दुरूहता आएगी, ठीक है। सबसे पहला और सबसे प्रचलित कथन है, ये पूछा गया था हमसे पहले सीनियर्स के पेपर में, ध्यान दीजिए, गौर फरमाइए। हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर है। इनका मानना है, ये कहा है डॉक्टर बच्चन सिंह ने, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास इनकी काफ़ी प्रचलित किताब है। उन्होंने कहा है कि हिंदी भक्ति काव्य की जो परंपरा चली आ रही है, सबसे पहला जो क्रांतिकारी पुरस्कर्ता है, सबसे पहला जो क्रांति का एक फूटा हुआ बीज था, उपजा हुआ स्रोत था, वो कबीरदास था। वो उस आवाज़ का नाम कबीर था, ठीक है। डॉक्टर बच्चन सिंह की यह पंक्ति है। और बच्चन सिंह की लगभग पंक्तियों में आप देखेंगे कि वो सीधी सपाट बात करते हैं, थोड़ी सी आपको समझने में बहुत गोल मटोल वाक्य नहीं दिखेंगे इनके में, ठीक है। दूसरे कथन की ओर आते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर को ठीक मौके पर जनता के उस बड़े भाग को संभाला जो नाथपंथियों के प्रभाव से प्रेम भाव और रक्ति भक्ति रस से शून्य शुष्क पड़ता जा रहा था, ठीक है। ये रामचंद्र शुक्ल ने कहा। ज़रा सा जटिल कथन था, पर मैं हूँ ही आपके साथ इसलिए ताकि बता सकूं, शुष्क ना होने दूं आपकी तैयारी को। <laughs> ठीक है। आ, इनका मानना है कि इससे भक्ति काल से पहले आदि काल में तब क्या था, सिद्ध और नाथ ये योग और ज्ञान ध्यान ये सब के माध्यम से भक्ति को पाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ईश्वर को पाने की कोशिश करते हैं। तो शुक्ल कहते हैं कि उनका जो ये एकदम एक रस था, उसमें प्रेम का जो अभाव था, उसके चलते भक्ति रस शून्य और शुष्क होता जा रहा था। लेकिन कबीर ठीक उस मौके पर आए, इन्होंने उसे बहुरंगी बनाया, इन्होंने उसे अलग आधार प्रदान किया। शुक्ल जैसे कि मानते हैं कि श्रद्धा और प्रेम दोनों का जब मिश्रण होता है तब वह भक्ति बनती है। टेलीग्राम चैनल में मैंने आपको एक सवाल दिया था, आज लगभग आधे बच्चों को वह उत्तर आता था, यही था कि श्रद्धा और योग के मेल से क्या होता है, वो भक्ति, शायद कल पूछा गया था। तो ये शुक्ल कहते हैं। तो शुक्ल जी का को आपको आपका वो आपको शुक्ल जी का वो कथन भी यदि याद होगा तो आप समझ जाएंगे कि भक्ति और प्रेम के सम्मिश्रण की बात यहाँ की जा रही है और कबीर को वो सराह रहे हैं। इसका मतलब ये रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, ठीक है। अगला कथन है, उन्होंने भारतीय ब्राह्मवाद ब्रह्मवाद के साथ सूफियों के भावात्मक रहस्यवाद, हठयोगियों के साधनात्मक रहस्यवाद और वैष्णवों के अहिंसावाद तथा प्रपत्तिवाद का मेल करके अपना पंथ खड़ा किया। बी एच यू का एक सवाल आया था कि वैष्णवों का क्या है, मतलब मूल क्या है भक्ति का माध्यम। तो आपने यदि ये कथन कहीं पढ़ा होता तो आपको पता होता कि अहिंसावाद और प्रपत्तिवाद, ठीक है। इसमें कहने का आशय ये है कि रामचंद्र शुक्ल इंगित करते हैं, ये संकेत करते हैं कि भारतीय जो ब्रह्मवाद को माना जाता है, ठीक है, वो तो कबीर की भक्ति में मिलता है, उसके साथ साथ सूफियों में जो रहस्यवाद मिलता है, एक अनाम परमेश्वर की कल्पना की जाती है, उन्हें उसे अपनी प्रेयसी के तौर पे देखा जाता है या अपने प्रिय के तौर पर देखा जाता है, तो वो एक भंगिमा, वो भाव कबीर के दोहों में, साखी में, सब में मिलता है, ठीक है। हठ योगियों के साधनात्मक रहस्यवाद, जो हठ योगी थे, जो सिद्धनाथ थे, वो योग की बात करते हैं, वो अंतस साधना की बात करते हैं, ठीक है, वो ध्यान होने की बात करते हैं। तो कबीर ने भी वो तत्व भी उठाया है उपनिषद से, कवि ने यह तत्व भी लिया है कि ईश्वर को अपने अंतः अंदर के बल से, एक खास तरह के ध्यान से पाया जा सकता है, ठीक है। वैष्णवों के वैष्णवों में आपने देखा होगा कि अहिंसावाद पर अधिक बल दिया जाता है, तो इन सब के मेल से कबीर ने अपना एक निजी अलग सा एक पंथ खड़ा किया, ऐसा आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं। आ, मुझे लगता है कि आपको इन तीनों कथनों में तो शायद आ, दिक्कत ज़्यादा आई नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं हम पंक्तियों की ओर, क्योंकि पंक्तियाँ सबसे ज़्यादा पूछी जाती हैं। और आगे के लेक्चर में कबीर पर दो लेक्चर तो बनता है, क्योंकि एक में हम बात करेंगे कथन पर, पंक्तियों पर, मूल तथ्यों पर, और अगले में ये सारे महत्वपूर्ण पंक्तियाँ, कथन और तथ्य होंगे, और जो थोड़े से गैर महत्वपूर्ण हो जाते हैं वो दूसरे में हम डिस्कस कर सकते हैं, जितने शेष बचते हैं, ठीक है, उनकी परिचर्चा आगे के लेक्चर में होगी, जिसमें वो पंक्तियाँ सम्मिलित की जाएंगी जो बहुत ज़्यादा पूछी तो नहीं जाती और बहुत ज़्यादा चर्चित भी नहीं है, मगर आने की संभावना है। ठीक है, अभी वो लिए गए हैं जो पूछे जाते हैं, जो बहुत ज़्यादा प्रचलित है उनको नहीं लिया गया है, क्योंकि यदि मैं कहूँ वो समझाने बैठूँ कि गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, तो वो कोई तुक नहीं बनता है। ठीक है, क्योंकि वो पहले से आपको पता होगा। ठीक है, पहली पंक्ति है, झिलमिल झगड़ा झूलत बाकी रही न काहू, गोरख अटके कालपुर कौन कहावे साहू। ठीक है, ये पंक्तियों का वर्णन इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जब हम पंक्तियों को सिर्फ रटने बैठते हैं तो जब हम बीसवीं बार पढ़ रहे होते हैं तब भी हमें सिर्फ ऐसे देखना पड़ता है कि अच्छा ये एक ऐसा होता है कि नहीं नहीं ये सूर का था, ये कबीर का था, क्या है। लेकिन जब हम अर्थ पे उतरते हैं तो हमें एक बार पढ़ना, दो बार, चार बार पढ़ना बहुत ज़्यादा सफिशिएंट, बहुत ज़्यादा पर्याप्त होता है। ठीक है, तो कम से कम कबीर जैसे दार्शनिक को तो आपको समझना चाहिए अर्थ, सारे नहीं तो कम से कम उतनी पंक्तियां जो सरस्वती पांडे में हैं, जो शुक्ल में हैं। ठीक है, इसमें कबीर कह रहे हैं कि जो जब भी कभी कोई जब भी कोई योगी साधना में लीन होते हैं, अंतर ध्यान करते हैं, तो वो एक ज्योति की खोज में रहते हैं, अंदर एक ज्योति जलेगी और वो धीरे धीरे महसूस करते हैं कि वो चारों तरफ फैल रही है शरीर में और धीरे धीरे पूरे विश्व की ओर उजेला हो रहा है, उजाला हो रहा है। तो कई साधु ऐसे होते हैं जो बाहर तक नहीं, सिर्फ उतने में सीमित रखते हैं, लेकिन ये अंदर की झिलमिल ज्योति के चक्कर में आ, आपस में जब साधु साधु लड़ने लगे या फिर एक तरह से वैसा माहौल हो जाए कि उसमें सत्य कम रहे, सत्यता कम रहे, तो उसमें ये होता है कि अंदर की झिलमिल के चक्कर में बाहर वो शांति नहीं मिल पाती है। आगे के पंक्ति में कहते हैं कि गोरख अटके कालपुर कौन कहावे साहू। वे कहते हैं कि गोरखनाथ जो नाथ परंपरा में हुए थे आदिकाल में, तो उन्होंने भी इस चक्कर में वो इस फेर में पड़े रहे। तो उन जब इतने पहुँचे हुए जो सिद्ध थे वो इस चक्कर में अटके रहे तो काल से कौन बच सकता है। हम कालपुर की एक तरह से उसमें फेर में पड़ जाते हैं और किसे फिर साधु माना जाए यदि गोरखनाथ ही इसमें अटके रह गए तो। ठीक है, बहुत दिवस ते हिंडिया सुन्नी समाधि लगाई, करहा पांड्या गाड़ में दूरी परा पछताई। इसमें वे आ, मुसलमानों और पंडितों के बारे में कहते हैं कि कैसे काफ़ी दिनों से ये किया कि अपनी अपनी साधना में लड़ पड़े रहे, बिल्कुल एक रस भक्ति की ओर देखते रहे और बाद में पता चला कि जो आ, हमने अपनी समाधि लगा रखी थी उससे तो कहीं दूर में ज्ञान था, और बाद में वे पछताते हैं। माधो मैं ऐसा अपराधी, तेरी भक्ति होत नहीं साधी। ये कहते हैं कि माधव, हे ईश्वर, हरि, हे राम, यदि मैं अपराधी हूँ, तेरी भक्ति को मैं यदि साध नहीं पा रहा हूँ सही से, ठीक है। और रैदास भी बाद में कहते हैं कि सबसे बड़ा अपराधी तो हरि का मैं ही हूँ।
तंत्र न जानू मंत्र न जानू, चौथी पंक्ति है, तंत्र न जानू मंत्र न जानू जानू सुंदर काया। वो सुंदर लिखा है, मुंदर टाइप हो गया है, ठीक है। ये तो बिल्कुल सादृश्य है, बिल्कुल आपके सामने रखा है, बिल्कुल आसान सा कि तंत्र न जानू मंत्र न जानू जानू सुंदर काया। तंत्र मंत्र ज्ञान ये सब का मुझे नहीं पता, मैं सिर्फ एक सुंदर काया को जानता हूँ जो मेरे भीतर से मैं अपने ज्ञान चक्षु की सहायता से ईश्वर को देख सकता हूँ। उसको देखने के बाद मैं कुछ नहीं जानता, सब कुछ मेरे लिए फीका है। पांचवा है, हरी रस हरी रस पिया जानिए जे कबहू न जाए खुमार, मैं मनता घूमत फिरे नाही तन की सार। वे कहते हैं कि बाकी रस तो फीके हैं, एक बार कोई हरी का रस उसकी दो घूंट चढ़ा दे तो वो नशा कभी उतरता नहीं है। जो सच्चा भक्त होता है उसका मन, उसका मन वो ऐसा एकदम बिल्कुल फक्कड़पन से कहीं घूमता फिरता भटकता है, उसे अपने शरीर की सूध बूझ भी नहीं रह जाती है। ठीक है, आसान था यह भी। दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। आ, ये कहते हैं कि आ, जो आ, ये जो राम, जिसे कि दशरथ का सुत, दशरथ पुत्र की जो बात करते हैं राम के बारे में, राम नाम का मर्म हर कोई नहीं समझ पाता है, ये अपने आप में एक अलग बात है, ठीक है। और ये एक बड़े स्तर पर उस खुद से रचे हुए एक राम की संकल्पना करते हुए कहते हैं कि सब कोई आपको अवतारवाद पर सीमित कर देता है, किंतु जो असल राम है, जो असल ईश्वर है, मेरा राम अलग है, ठीक है। आपु ही देवा आपु ही देवा आपु ही पाती, आपु ही कुल आपु ही जाति। हे ईश्वर, आप ही मेरे ईश हैं, आप ही मेरे देव हैं, आप ही मेरी पूंजी हैं, आप ही मेरे पति हैं, आप ही सब कुछ हैं, मैं आपका सेवक हूँ, आप ही यहाँ तक कि मेरी कुल हैं, मेरे मेरे वंश वंश का आधार हैं और आप ही मेरी जाति हैं, ठीक है। वैसे कबीर का जिस समय काल हुआ, जन्म हुआ था, वो संक्रमण काल था एक तरीके से। तब इस्लाम अपने आक्रामक रूप में था, यहाँ के हिंदू भी, दोनों में काफ़ी मनमुटाव था। तो ऐसे में कबीर के सामने एक बड़ी चुनौती थी और ऐसे में उन्होंने दोनों की कट्टरता को न, नकारा है, न सिर्फ नकारा है, इसे बेबाक तरीके से खुले शब्दों में लताड़ा भी है। तो उसके आप बार बार उदाहरण यहाँ पर देख सकेंगे। तत्वमसि इनके उपदेशा, ई उपनिषद कहे संदेशा। देखिए, तत्वमसि मतलब होता है कि आ, मैं ही ब्रह्म हूँ, मुझ में ईश्वर है, मुझ में रोशनी है, ठीक है, मेरे भीतर हो तुम, आत्मा और परमात्मा एक हैं। तो जो उपनिषद जो ने जो भी संदेश दिया है हमारे बारे में, हमारे भीतर के प्रति हमारा अंतर्बोध कराया है, वो उपदेश सभी को याद रखना चाहिए, उनका जो उपदेश है, ठीक है।
जान जाग बलिक और जनक सवादा, दत्तात्रेय वह रसवादा। आप जब ये याज्ञवल्क्य और जनक के सम उनकी बात हो रही है, दत्तात्रेय आपको एक पात्र मिलेगा पुराणों में, आपको पीछे की आ, कहानियों में, मिथकों में। दत्तात्रेय के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अपने चौबीस गुरु चुने थे। तो ये कहते हैं कि दत्तात्रेय ने जो स्वाद किया है गुरु का, वो मैंने भी अपने गुरु को प्राप्त करने के बाद मैंने जान लिया है। आप कबीर का देखेंगे, उन्होंने काफ़ी अलग अलग भागों में उनकी रचनाओं को संकलित किया गया है। जैसे एक है सुमिरन को अंग, जिसमें वो भगवान के स्मरण के बारे में बात करते हैं। बहुत सारा जब आपको सुमिरन शब्द आएगा या उप, उपासना असल श्रद्धा कैसे की जानी चाहिए, तो आप समझ जाएंगे कि वो वहाँ से लिया गया है। गुरु को अंग में खुले तौर पर गुरु के बारे में कहा गया है कि गुरु को पाकर वो कितने कृतकृत्य हो गए हैं। और वैसे ही वही गुरुदेव को अंग, सुमिरन को अंग, और वैसे ही बहुत सारे अलग अलग आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, आपने कभी ग्रेजुएशन में भी इनकी पढ़ाई की होगी। कहन सुनन कोई दू दुई करी पापिन, एक मिजाज एक पूजा। ठीक है, ये कहते हैं कि जो दो जगदीश कहाँ से आए। कबीरदास कहते हैं कि दो ईश्वर कहाँ से आए, ईश्वर तो एक ही था। कहने सुनने में हमें लगता है कि दोनों अलग अलग हैं, एक नमाज पढ़ रहा है, एक पूजा कर रहा है, लेकिन हम ध्यान से देखें तो दोनों एक ही चीज़ कर रहे हैं। ठीक है, दिन भर ये रोज़ा है राजा की जगह, दिन भर रोज़ा रहत हैं, रात हनत है गाय, यह तो खून वह बंदगी, कैसे खुशी खुदाए। इसमें वे इस्लामी श्रद्धा के तरीके पर प्रहार करते हैं और कहते हैं कि दिन भर आप तुम भूखे रहते हो, सुबह से रोज़ा करते हो और रात को सीधे गाय को तुम आहार के तौर पे लेते हो। तो इस तरह किसी जीव की जान निकलती है, उसके खून खराबे के बाद तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा खुदा इस पर खुश होगा। बारहवीं पंक्ति है, नैया बिच नदिया डूबती जाए, मुझको क्या ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। ठीक है, नैया बिच नदिया डूबती जाए, आप इसे देखेंगे इसका सार निकल रहा है कि नदी के बीच में आ, न, नैया के बीच में नदी डूबती जा रही है। और ये सुनने में हमें कुछ अटपटा सा लग रहा है, कुछ उल्टा सा लग रहा है। ये कहीं आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि ऐसा होना चाहिए था कि नदिया बिच नैया डूबती जाए। <laughs> यही महानता कबीर को और भी ज़्यादा आगे, अपने समय से भी आगे का कवि बना देती है। असल में इसे कहते हैं उलट बासियाँ। ठीक है, कबीर उस समय थे जहाँ पर आ, किसी को भी मंदिर पर जाने का प्रवेश नहीं था। जो तथाकथित नीचे तबके के लोग रहते थे उन्हें मंदिर पे प्रवेश नहीं था, अस्पृश्यता की बात की जाती थी। तो कबीर के मन में एक विद्रोह था, एक उल्टी धारा लेकर वो चलने वाले पुरुष थे, लौह पुरुष थे। तो एक वो कहते हैं वो हिकारत से सीधी सपाट चीज़ों को भी उल्टे तरीके से कहने लगते हैं।
और उसे ही उलटबासी कहते हैं। जैसे कि चींटी और हाथी की भी बात करते हैं, जिसमें चींटी को श्रेष्ठ बताया जा रहा होता है। जैसे इसमें बात की जा रही है कि आ, नदी नैया के बीच में नदी डूबती जा रही है, ठीक है। तो ये उनका तरीका था। और जहाँ भी आपको प्रश्न में मिले कि आ, कि जहाँ पे भी कुछ उल्टी बात की जा रही होगी धारा के विपरीत, तो मान लीजिएगा वो कबीर की है, ठीक है। मुझको क्या ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। और आगे कुछ ऐसा है कि कण कण में श्वास में, ऐसा कुछ कि मुझको आ, मतलब ईश्वर को मैं ढूंढने निकला था, आ, लेकिन मुझे समझ आया कि नहीं, वो मेरे पास ही है, छोटी छोटी रेणुओं में, रजकण में, मेरे पास में, मेरे हर श्वास में मौजूद है, ठीक है। इसके अलावा आगे की पंक्तियाँ देखते हैं। मसी कागज छुयो नहीं, कलम गयो नहीं हाथ। अपनी सदी का सबसे महान कवि, क्या आपको मालूम है कि उन्होंने कभी भी कागज़ को हाथ नहीं लगाया था, कभी भी कलम का इस्तेमाल नहीं किया गया था। तो फिर आप सोचेंगे, या आपको पता भी होगा कि फिर इतनी जो जनवाणी के रूप में अभी कैसे मौजूद है संकलित रूप में कबीर की सारी बातें। ऐसा है कि कबीर एक वो कवि थे, आशु कवि जिसे कहते हैं, जो तत्काल कविताएं रचते, जो तत्काल रचनाओं की धारा बहाते। कबीर सारी चीज़ें कहा करते थे और कहा जाता है कि उनके शिष्य ने सुना था और लिखा था और उनके बेटे ने भी काफ़ी उसे लिखा था, ठीक है। कबीर अनपढ़ थे, उन्होंने कभी भी कोई शिक्षा प्राप्त नहीं की थी औपचारिक तरीके से, ना गुरुकुल में, ना ना, ना उसमें मदरसे में, ठीक है। तो इसीलिए वो कहते हैं कि मसी कागज छुयो नहीं, कलम गयो नहीं हाथ, ना मैंने कागज़ पकड़ा है ना कलम थामा है। तुम जिन जानो गीत है यह निज ब्रह्म विचार। कबीर कहते हैं कि तुम तो इसे गीत की तरह सुनते हो, मेरी बातों को पढ़ते हो, देखते हो, जानते हो, लेकिन तुम तुम्हें जो ये गीत लग रहा है ये मेरे निज ब्रह्म विचार है। इसी तरह हरिवंश राय बच्चन बाद में निशा निमंत्रण में कहते हैं कि तुम कह तुम कहते हो इसे छंद बनाना, तुम कहते हो इसे गाना गाना, जबकि मैं फूट पड़ा। वे कहते हैं कि जब मैं फूट पड़ा वो मेरा रोना है और इसे तुम से सोचते हो कि मैं गीत लिख रहा हूँ, मैं छंद बना रहा हूँ। तो वैसे ही कबीर का भी यह कहना था। मैं कहता हूँ आखन की देखी, तू कहता कागद की लेखी। वे कहते हैं कि तुम पुराणों को, तुम कुरानों को लेकर आ रहे हो, तुम जो लिखा हुआ है तुम उसकी बात कर रहे हो, पर मैं तो वो कह रहा हूँ जो मैंने आँखों देखा है। इसे जो पढ़ा है वो तो बहुत पुरानी बात हो गई। Kabir is saying that he is much updated than all this written text. Okay. Hari जननी मैं बालक तोरा। आप देखेंगे कि कभी कबीर खुद को राम की पत्नी मान लेंगे, कभी खुद को राम का राम का बालक मान लेंगे। राम मीन्स उनका ईश्वर। इसमें कहते हैं हरि जननी मैं बालक तोरा। आप हरि तुम मेरी माँ हो, ईश्वर तुम मेरी माँ हो और मैं तुम्हारा छोटा सा बालक हूँ, मुझ पर कृपा करो।
सत्रहवां है, सदगुरु हमसु रीझ कर कहिया एक प्रसंग, बादर बरसा प्रेम का भीज गया सब अंग। ये जो पंक्ति है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि ये गुरुदेव को अंग में, गुरु को अंग में ये सबसे पहली पंक्ति आती है। यदि आप यू पी एस सी की तैयारी कर रहे होंगे तो आपने इसे पढ़ा ही होगा, ऑप्शनल में सबसे शुरू में मिल जाता है वो। तो सदगुरु जो है हमसे खुश होकर, जो हमारे गुरु हैं, मेरे गुरु हैं, उन्होंने मुझे एक प्रसंग कहा और उस एक प्रसंग को सुनते ही ऐसा प्रेम का एक बदली बरसने लगी कि मैं मेरे मेरी जो आत्मा है सब कुछ सराबोर हो गया, सब कुछ भीग गया पुरजोर तरीके से। ठीक है, ये कहते हैं आगे, जे तू बाभन बभनी जाया तो आन बाट होई काहे न आया। कबीर कहते हैं कि तुम यदि कहते हो कि तुम ब्राह्मण हो क्योंकि तुम एक विशेष कुल में, विशेष गोत्र में, विशेष घर में, विशेष स्थान में तुमने जन्म लिया है, इसलिए तुम ब्राह्मण हो, तो तुम किसी और तरीके से फिर कैसे नहीं आए, तुमने कहीं और, फिर तो तुम्हें कहीं और भी जन्म लेना चाहिए था, मतलब कहीं और भी आ, किसी और रास्ते से आने की क्या सिद्धि है तुम्हारे पास, वे पूछते हैं, प्रश्न करते हैं। हरि मोरा पियू मैं हरि की बहुरिया। अब आप सोचेंगे कि ये तो अपरिचित मूवी जैसे मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर हो रहा है कि कभी वे कह रहे हैं कि हरि मैं तुम मेरी माँ हो, मैं तुम्हारा बेटा हूँ, यहाँ पर कह रहे हैं हरि मोरा पियो मैं हरि की बहुरिया, हरि मेरे पति हैं, मेरे पिया हैं और मैं उनकी बहू हूँ, मैं उनकी दुल्हन हूँ। पर जैसा कि रामचंद्र शुक्ल ने कहा ना कि आ, जैसे इन, इन पर अहिंसावाद का प्रभाव था वैष्णवों का, नाथों सिद्धों का वो प्र, योग वाला प्रभाव था, ठीक है, वैसे ही आ, सूफियों का जो रहस्यवाद है जिसमें प्रेमी और प्रेमिका के तौर पर आत्मा और परमात्मा को बरता जाता है, तो यह उसका प्रभाव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, हमन है इश्क मस्ताना हमन को होशियारी का। ये आपको समझ में आ रहा है कि हम तो इश्क में मस्त रहते हैं, हम वो दीवाने हैं, हम हमें क्या पता, हम तो सीधे साधे अपनी धुन में रहते हैं, हमें ये दुनियादारी बोलचाल ये सब हमें नहीं आता, ठीक है, ये फरेबी चीज़ें हैं। और आप बाद में देखेंगे कि जो हिंदी में गज़ल का विकास होता है, जब हम आधुनिक हिंदी काव्य के में पढ़ रहे होंगे, हिंदी गज़ल भी एक टॉपिक है छोटा सा, तो आप देखेंगे कि वहाँ पे जो गज़लों का विकास होता है, सबसे पहले हम देखते हैं कि खुसरो, अमीर खुसरो में तो काफ़ी गज़ल मिलती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं खड़ी बोली की टूटी फूटी गज़लें कबीर के समय पे दिखती हैं और उसका एक उदाहरण ये है, हमन है इश्क मस्ताना हमन को होशियारी का। इसमें अचानक से देखेंगे कि अभी तक तो ब्रज भाषा का प्रयोग था, खड़ी बोली का प्रयोग था, ठीक है, लेकिन अचानक से यहाँ पर फारसी शब्दों का समावेश भी हो जाता है, ठीक है।
साई के सब जीव हैं किरी कुंजर दोए। कबीर कहते हैं कि तुम किस पर दया करोगे, किस पर दया नहीं करोगे, असल में सभी साईं के ही जीव हैं, सभी साईं मतलब उस ईश्वर के ही अंश हैं। तुम किसको भेदभाव से देखोगे, इसीलिए सब पर सम दृष्टि रखो, हर कोई एक है, कोई दो अलग अलग सत्ताएं नहीं हैं। रस गगन गुफा अजर झरे, ये जो भक्ति का रस है ये ऐसा है कि बिल्कुल ही आ, बिल्कुल निरंतर ये बरसा जा रहा है, ठीक है। ये एक ऐसी आ, ये ऐसा एक आकाश है जो सब कुछ अपने पटल में सबको भिगा देता है, ठीक है। अजर का वैसे मतलब होता है कि अजर मतलब जिसकी आयु बहुत ज़्यादा लंबी होती है, ठीक है। जर मतलब होता है बुढ़ापा, बूढ़ा, ठीक है, या मृत्यु, और अजर मतलब उसका उल्टा, ठीक है। माया महाठगनी हम जानी, ये एक कबीर का एक गीत भी है जिसे फिर से एक गाने की तरह बनाया गया है, माया महाठगनी हम जानी। ये कहते हैं कि जो माया है ये काफ़ी ज़्यादा बहु बहु बहुरूपिया इसका बर्ताव है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ अपनी शक्ल दिखाती है। यह अब मैं जान गया हूँ कि माया महाठगनी है, सबसे ज़्यादा भ्रम में रखती है, सबसे ज़्यादा झूठ कहती है। तो आ, प्यारे साथियों, ये थी आ, आज कबीर की बातें और आपने मन से सुना। एक आसान टॉपिक था, पर मुझे लगता है जाने से पहले कबीर की भाषा पर भी थोड़ी बातचीत की ही जाए, क्यों अलग वीडियो की बात की जाए। आज हमने जितनी भी पंक्तियों की बात की वो सारी थी सरस्वती पांडे से, कुछ सामान्य तथ्य लिए थे। उसके बाद आज क्यों ना आचार्य शुक्ल में जो पंक्तियाँ संकलित हैं कबीर की उस पर भी बात की जाए। इसमें तो एक कॉमन मिल जाएगा, दशरथ, आप सामने रखिए अपनी किताब, दशरथ सुत्ती हूँ लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, ये हमने डिस्कस कर लिया है। फिर ये कहते हैं पंडित मिथ्या करू विचारा, ना वह सृष्टि न सिरजन हारा, ज्योति स्वरूप काल नहीं उहावा, बचन न आही शरीरा, थूल अथूल पवन नहीं पावक, रवि शशि धरनी न नीरा। इसमें क्या है, इन्होंने फिर से निर्गुण सत्ता की ओर इशारा किया है। ये कहते हैं कि जो पंडित हैं वे मिथ, मिथ्या वाली चीज़ों पर भ्रम जाल में अटके हुए हैं और उस पर विचार कर रहे हैं ना जो सृष्टि ये दिखा रहे हैं, ठीक है। जब भी हम पंडित शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं इसका मतलब सभी धर्मों के जो ठेकेदार हैं, जो उसके प्रतिनिधि हैं, ये उनकी बात कर रहे हैं, सभी धर्मों की, ठीक है। न वह सृष्टि न सिरजनहारा, ज्योति स्वरूप काल नहीं उहावा, बचन नहीं आही शरीरा। ये कहते हैं जो शरीर में जो ज्योति जल रही है वो ही शाश्वत है, उसके अलावा जो शरीर है वो भी जरा के निकट है, ठीक है, वो भी कभी ना कभी समाप्ति होगा, ये बचेगा नहीं। थूल अथूल पवन नहीं पावक, रवि शशि धरनी न नीरा। ये कहते हैं कि आ, ये पांचों तत्वों की बात करते हैं। आप आपको आपसे जब हम बात करेंगे विद्यापति के बारे में या पंच पंचो देव देवोपासना के बारे में, ठीक है, ये दार्शनिक एक पृष्ठभूमि भी हम समझेंगे तथ्यों को रटने से ज़्यादा भी, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि कैसे ये जो पांच तत्व हैं उनकी सबसे ज़्यादा प्रधानता के बारे में बात की गई है और कबीर भी उस दर्शन से अछूते तो नहीं थे, ठीक है। आपु ही देवा आपु ही पाती, आपु ही कुल आपु ही जाति, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं। साई के सब जीव हैं किरी कुंजर दोए, ये भी जिक्र हो चुका है। तत्वमसि इनके उपदेशा ई उपनिषद कहे संदेशा, ये भी। जागबलिक जो जनक संवादा दत्तात्रेय वह रसवादा, ठीक है, ये भी हम बात कर चुके हैं। इसके अलावा कबीर कहते हैं कि गहना एक कनक ते गहना, इन मह भाव न दूजा, कहन सुनन को दुई करी थापिन, एक निमाज एक पूजा। ये कहते हैं कि जो सोना होता है वो तो जो गहने होते हैं अलग अलग तरीके के आभूषण होते हैं, ठीक है, वे सभी तो एक ही चीज़ एक ही सोने से बनते हैं, ऐसा नहीं है कि अलग अलग प्रकार के सोने होते हैं। वैसे ही हर कोई जो मनुष्य है वो एक ही चीज़ से, एक ही तत्व से बना है, तो कहाँ से दो ईश्वर आ गए, ठीक है। और यही आगे की पंक्ति जो हम डिस्कस कर चुके हैं वो है यहाँ पर, कहन सुनन को दुई करी थापन, एक नमाज एक पूजा, दोनों अपना अपना अलग अलग थोपते हैं, एक नमाज और एक पूजा, ठीक। सूर समाना चंद में दुहू किया घर एक, मन के चिंता तब भया कुछो पुरबीला लेख। इसमें आप देखेंगे कि एक क्या कहा जाए, कुछ नए रूपक गढ़ने के तौर में भी कबीर पीछे नहीं रहे थे। इन्होंने कई रूपकों से, अंधे कुएं, एक औंधे कुएं के तरीके से, मन के दिए की तरीके से, या फिर सुबह शाम तारा, ये सब के तरीके से समझाने की कोशिश की है। क्यों? क्योंकि कवि जन कबीर जन कवि थे और आम लोगों को यही सब चीज़ों से जल्दी समझ आता था। रूपकों में बांधने का सार केवल कबीर का यह था। आकाशे मुखी औंधा कुआं, पाताले पनिहारी, ताका पानी को हंस हंसा, पीवे बिरला आदि बिचारी। ठीक है, जब वे उस औंधे कुएं को देखते हैं तो उन्हें अपनी ही छवि मिलती है और उन्हें समझ आता है कि कोई भी अंतर नहीं है, उन्हें अपनी असली असल झलकी मिलती है। ठीक है, ठीक है, हाँ। उसके बाद दिन भर रोजा रहना रह रहते हैं, ये तो हम बात कर चुके हैं। ठीक है। अपनी देखी करत नहीं अहमक, कहत हमारे बड़न किया, उसका खून तुम्हारी गर्दन, जिनको तुम उपदेश दिया। ये भी इस्लाम के बारे में हम बात कर चुके हैं, राती हनत है गाय से भी से ही संबंधित है। एक और कि बकरी पाती खाती है, ताको काढ़ी खाल, जो नर बकरी खात है तिनका कौन हवाल। इसमें कहा जाता है कि बकरी जो पत्ती खाती है, जो बकरी सामान्य तौर से केवल पत्ती खाती है, उसके खाल तक को खींचकर उसे खा लिया जाता है, उसे ये सज़ा मिलती है। तो जो नर बकरी तक खाता है उसके साथ क्या होने वाला है, कबीर ये व्यंग करते हैं। ठीक है, आपने पहले स्कूल के समय भी पढ़ा होगा बकरी के बारे में एक हास्य रस के तौर पर कहा जाता था कि मछली के बारे में, जे नर माछी खात है मुंडा पूछ समेत, ते नर नरके जात है जा नाती पूछ समेत। तो वैसे ही कबीर ने भी कहा है कि जो मैंने कहा उसका अर्थ तो ये था कि जो भी नर मछली खाता है, ठीक है, उसके मुंह और पूंछ, सर और पूंछ के समेत जो पूरी मछली खा जाता है, उसका जो पूरा वंश होता है नाती और पुत्र के साथ, वो सब कुछ मिलके नरक जाते हैं। <laughs> तो कबीर ने भी ऐसा ही कुछ व्यंग किया है। है कोई गुरु ज्ञानी जगत महा उल्टी बेद बूझे, पानी महा पावक बरे अंधही आँखें न सूझे। गाय को नाहर को धरी खायो, हरिना खायो चीता, नैया बीच नदिया डूबती जाए। मैंने कहा था कि उलट बासियाँ, जो उल्टे तौर पे बात करते हैं, जैसे कि है कोई ज्ञान गुरु ज्ञानी जगत में उल्टी वेद बूझे, जो कोई कोई ऐसा गुरु ज्ञानी है क्या जो वेद का उल्टा बूझेगा। पानी में पावक बरे मतलब पानी में आग जलता है, अंधही आंखें न सूझे, जो अंधा है उसे आंखों से दिखता है। गाय तो नाहर को धरी खायो, गाय ने ये दूसरा पशु खा लिया है नाहर को, और जो हरी हिरण है उसने चीता खा लिया है। ठीक है। मुझको क्या ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में ये हो चुका था। साईं के संग ससुर सासुर आई, संग न सूती स्वाद न जाना, गा जीवन सपने की नाई। ये कहते हैं कि साईं के संग ससुर आई, मतलब अपने आप को तो दुल्हन माना कबीर ने, ठीक है, और राम को, ईश्वर को, साईं को उन्होंने पति बनाया बताया। तो ये कह रहे हैं कि बारात का अपना जिक्र कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि साईं के साथ ससुर आई, ठीक है, अब उनके भी पिता आए हैं, ठीक है, और उन्हें ऐसा लग रहा है, उन्हें स्वाद का कुछ का पता नहीं है। गा जीवन सपने की नाई, जीवन सपने की तरह हो गया है और उसे वे गाने लगे हैं। जनाचारी मिलन मिली लगन सुधायो। अच्छा, बारात से पहले की बात है ये कि चार लोग मिलकर लगन सुझाने आए हैं। जना पांच मिली माड़ो छायो, चार पांच लोगों ने मिलकर मंडप तैयार किया है। भयो विवाह चली बिनु दुल्हन दुल्ह, बाट जात समधी समझाई। ठीक है, तो इसमें समधियों की बातचीत चल रही है और जो दूल्हे के बिना विवाह कैसा हो सकता है। तो कबीर ऐसी कई सारी अलग अलग चीज़ों से जो हम कल्पना भी नहीं करते उनके तरीके से आम लोग जन को समझाने की कोशिश करते हैं और अपने मन की भी चीज़ें उकेर कर आत्मा में एक तृप्ति महसूस करते हैं। ठीक है, तो संवत पंद्रह सौ इक्कीस में बीजक बीजक ये आ, उनके जो शिष्य थे, जो जैसा कि आपको मालूम चला धर्मदास, आ, उन्होंने संकलित किया। और इसके अलावा दो और एक और एक और बच जाता है पद आखिर जो बचा हुआ है शुक्ल जी से। हाँ कभी हाँ बलि कब देखूंगी देखूंगी तो ही, अहनिस अतुर दर्शन कारणी ऐसी व्यापी मोही, नैन हमारे तुमको चाहें रति न माने हौरी हारी, विरह अग्नि तक तन अधिक जरावे ऐसी लेहु बिचारी, सुनहु हमारी दादी गोसाई अब जनि करहु अधीर, तुम धीरज मैं आतुर स्वामी कांचे भाड़े नीर, बहुत दिनन के दर्शन बहुत दिनन के बिछड़े माधव मन नहीं बांधे धीर, देह छता तुम मिली मिलहु कृपा करी आरतीवंत कबीर। ये तो काफ़ी आसान सा पद था, लेकिन इसे क्यों शामिल किया है आचार्य शुक्ल ने, उन्होंने यह बताने के लिए कि उनका जो कबीर के जो गीत थे, ठीक है, रमैनी और जो सबद थे वो किस तरह के लिखे गए हैं, उन्हें कैसे और उनमें कैसे ब्रज का भी एक प्रभाव है। ठीक है, तो यहाँ पे वे कहते हैं कि अरे हे ईश्वर, मैं तुझे कब देखूंगा, ठीक है, कब तेरे दर्शन होंगे, और तुम्हारी दर्शन को हम इतने आतुर हो गए हैं, हम पूरी तरीके से मोहित हो चुके हैं, हमारे जो नैन हैं वो सिर्फ तुमको देखना चाहते हैं और तुम्हें देखे बिना यह मानेंगे नहीं। और अब कोई धीरज नहीं होता, जैसे कि जो कच्चा बर्तन होता है, ठीक है, वैसा ही मतलब मेरा जो मन है वो बिल्कुल तत्पर है तुमसे मिलने को, वो ढाढ़स नहीं बांध पा रहा है। ठीक है, बहुत दिनों से हम माधव एक दूसरे से बिछड़े हुए हैं और अब मन जो है मेरा बिल्कुल भी धीरज रखने जैसा नहीं लग रहा है, और मैं तुम्हें को शीश नवाता हूँ, तुम्हारे लिए ही आरती वंत है कौन, यह संत कबीर। तो ये हो गए हो गई सारी पंक्तियाँ। अगले में हम बात करेंगे कथनों पर और कुछ छोटे मोटे तथ्यों पर। आ, एक किताब है आ, पूरन सिंह की, पूरन चंद की एक किताब है जिसमें लगभग आठ दस हज़ार प्रश्न आपको मिल जाएंगे, उससे मैंने तैयारी की थी। एक और आ, किताब है जिसमें वस्तुनिष्ठ तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं, प्रश्न, और उसमें वन लाइनर आंसर है, वन लाइनर क्वेश्चन और फिर आंसर। पुनीत राय की किताब है वस्तुनिष्ठ हिंदी करके। तो उन दो से मैं आपकी अगले के जो तथ्य बाकी रहेंगे उनकी तैयारी कराऊंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है।